सभी संगत को जय माता की। और नवरात्रि आने वाली है और आप तरह तरह के मंत्र सिद्ध इसमें करना चाहते हो, तरह तरह की साधनाएं लोग करते हैं, क्योंकि जो गुरुमुखी है और जिनको गुरु के द्वारा विद्याएं मिली गई हैं, मंत्र मिले हैं, उनको साधने का सबसे उत्तम समय रहता है नवरात्रि का। और वर्ष भर में चार नवरात्रि आती है, सभी जानते हैं। और kan me batane wali शक्ति कर्ण पिशाचिनी, इसका नाम कौन नहीं जानता और कौन नहीं चाहता कि हम इसको सिद्ध करें। देखो, इस मंत्र को त्रिकालदर्शी मंत्र भी कहा जाता है और इससे हम जीवन की जो सूक्ष्म से सूक्ष्म, छोटी से छोटी हमारी घटना होती है, उसका बारे में हमें ज्ञान हो जाता है। और इसके विषय में जब हम विचार करते हैं तो उसकी जो समस्त गतिविधियाँ होती हैं, समस्त जो विकार होते हैं, उनका ज्ञान हमें प्राप्त होता है। तो कर्ण पिशाचिनी की साधना दो तरह से की जाती है, एक तांत्रोक्त विधि से और एक वैदिक विधि से। आप तांत्रोक्त विधि से अगर करते हो तो इसमें आपको शमशानों में साधना करनी होती है और तांत्रोक्त आपको मंत्र भी चाहिए होता है। और मध्य मास, श्रृंगार, मिठाइयाँ और खून, कटोरा भर के इसको खून भी देना पड़ता है। इन चीज़ों पे ये शमशान में सिद्ध होती है। तो वो तांत्रिक विधि है और एक ग्रस्त इंसान, ग्रस्त वाला भगत इसको नहीं कर सकता, उसके लिए उसमें जान जाने का भी खतरा रहता है। तो हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप वो चीज़ ना ही करें। आप वैदिक पद्धति से, क्योंकि आप घर गृहस्थी वाले इंसान हो, अपने घर परिवार के बारे में सोचकर ही कोई मंत्र सिद्धि हमें करनी चाहिए। तो वैदिक विधि से अगर आप मंत्र को जाप करते हो, वैदिक मंत्र जब आप जाप करते हो तो आपको नुकसान की संभावना ना के बराबर रहती है। तो हमेशा, क्योंकि जब भी हमारे द्वारा दरबार से मंत्र बच्चों को दिया जाता है गुरु मंत्र इष्ट मंत्र के रूप में, तो वो भी हम वैदिक विधि से ही आप लोगों को देते हैं। और इस मंत्र में क्या होता है, ये भक्ति के ही मंत्र होते हैं। इसमें आपको जो है कई माता बहनें ऐसी होती है जो दरबार से जुड़ी हैं, जो गुरु परंपरा से जुड़ गई हैं, और अगर वो तांत्रिक बनना चाहती हैं, तांत्रोक्त विधि से कोई किसी भी शक्ति की साधना करना चाहती है, चाहे वो वशीकरण की साधना हो, चाहे वो कर्ण पिशाचनी की साधना हो, कोई भी साधना हो, तो आप गृहस्थी वाले होकर के पहली बात तो नियम नहीं निभा सकते जो गुरु के द्वारा बताए गए होते हैं। और इसमें जो है शमशान में भी आप नहीं जा सकते, क्योंकि आपका बच्चों बाल बच्चों वाला घर होता है ना। तो आपको नवरात्रि में वैदिक विधि से ही ये शक्ति सिद्ध करनी चाहिए। इसमें थोड़ा आपको समय लग सकता है, छः या सात महीने का, पर कोई बात नहीं। अगर आप नित्य प्रति विश्वास करते हो और प्रयास करते हो तो आप इसमें ज़रूर सफलता पा लेते हो। तो विधि विधान की बात कर लेते हैं, मंत्र की और हवन की, और क्या भोग आपको लगाना है, क्या भविष्य आपको देना है, उसकी बात भी आगे वीडियो में चर्चा जरूर करेंगे। तो कर्ण पिशाचिनी की वैदिक साधना, इसमें नवरात्र में आपको भूत शुद्धि, स्थान शुद्धि, गुरु स्मरण, गणेश पूजन, नवग्रह पूजन आदि से पहले चौंकी पे लाल कपड़ा बिछा लेना है। कपड़ा बिछा करके आपको उसके ऊपर तांबे का लोटा या फिर मिट्टी का कलश आप रखिए और उसको स्थापना करके आप अशोक के पत्र या फिर आम के पत्ते उस पर लगा सकते हो।
और ज़्यादातर आप तांत्रिक विधि से अगर करना चाहते हो तो ये दोनों ही चीज़ें इसमें चलती हैं। और जो कलश आपने रखा है उसके चारों ओर आपको पान, सुपारी, सिंदूर, दो लड्डू और थोड़ा सा श्रृंगार का सामान और इत्र में भिगो करके कोई अच्छा खुशबूदार इत्र आप ले करके आइए जो वशीकरण वगैरह में यूज़ होता है। ये आपको पूजा पाठ वाले की दुकान पे ज़रूर मिल जाता है। उसमें आपको जो है रुई का फाहा भिगो करके हमेशा एक इत्र का जो है खुशबू रखनी ज़रूरी है। जब भी आप जाप कर रहे हो चौबीसों घंटे के लिए लाल फूल इसमें लगते हैं। हो सके तो आप अपने वस्त्र लाल ही रखें। पुरुषों के पास अगर लाल वस्त्र नहीं है तो कोई भी लाल रंग का कपड़ा आप अपने कंधे पर ज़रूर रखिए जब भी आप जाप कर रहे हो। नवरात्रि के नौ दिनों में आप इसको सिद्ध कर सकते हैं। सवा लाख आपको मंत्र का जाप करना है। माला कोई भी चलेगी, रुद्राक्ष की करे तो बहुत ही अच्छी होती है। और जब आपका जाप पूरा हो जाए नौ दिन में, जब आप हवन करने वाले हो, हवन करते वक्त आपको सबसे पहले सामग्री से, उसके बाद खीर से और अंत में त्रिमधु से होमना करनी है। उनकी आपको आहुतियाँ डालनी है ताकि पिशाचनी आपकी सिद्ध हो सके। और इसके बाद आप क्षमा याचना करके देवी रूपी कलश को साष्टांग प्रणाम करना है। साष्टांग नहीं जानते हो तो पूरा लंबा लेट के ये प्रणाम किया जाता है। और उनसे कहो कि हे देवी, नौ महीने नौ दिन तक हमने आपकी जो है साधना सेवा करी है, आप हमें हमारे साथ चलो और हमें जो भी आपसे पूछे हम कृपा करके हमें कान में बताने की कृपा करें। और जैसे ही आपको ऐसा नहीं है कि नौ दिन में ही आपको ये सिद्ध हो जाएगा, नौ दिन में आपको इसका अनुष्ठान करना है। उसके बाद आपको लगातार पाँच या छः महीने तक, क्योंकि ये बीच में ही आपको धीरे धीरे जैसे जैसे आपका मंत्र जागृत होता चला जाएगा, आपका विश्वास बढ़ता चला जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे kan me batane की शुरुआत कर देगी। इससे पहले आपको हल्की कान में खुजली भी हो सकती है, कान में दर्द भी हो सकता है, तो आप घबराए नहीं। अपने गुरु मंत्र का जाप जरूर करें। गुरु पर अगर आपको पूरा विश्वास है तो आप इस मंत्र को जरूर सिद्ध कर लेते हो। कईयों के तो ऐसा हुआ है इस मंत्र से जिन्होंने सिद्ध करी है उनके सामने तक आकर के आज्ञा चक्र में ये पिशाचनी खड़ी हो गई है, यानी कि ध्यान के माध्यम से उनको इसके दर्शन तक हो चुके हैं। तो मंत्र मैं आपको बता देती हूँ, मंत्र क्या है। ओम धेट स्वाहा। ओम धेट स्वाहा। सबसे पहले आपको गणपति पूजन, गुरु पूजन करके इस मंत्र का जाप करना है। और जब आप जाप करने बैठे तो अपने आसन को, अपने उस कमरे को जहाँ पे आप ये साधना कर रहे हो, पीली सरसों या फिर काली सरसों, राई जिसको बोल दिया जाता है, या फिर भैरव कवच से ये उसको अभिमंत्रित करो या बंधन के मंत्र से अभिमंत्रित करके अपने चारों तरफ आप उसको बिखेर देना है। वो भैरव स्वरूप ही हो जाते हैं। अगर आप हनुमान जी के बंधन मंत्र से इसको बंधन करते हो अपनी चौकी को जहाँ पे आप साधना कर रहे हो, तो हम हनुमान जी के वो बहुत सारे रूप ले लेते हैं। राई के दाने उनको सुबह पहले झाड़ू के साथ आप बाहर निकालो या फिर इकट्ठा करके रखो उनको। आप जब हवन करोगे तो हवन में आपको वो राई वगैरह डाल देनी है, तो इससे आपके घर की जो नकारात्मक ऊर्जा है वो भी कटती है।
तो इस प्रकार से आप जो है kan me batane wali शक्ति को सिद्ध कर सकते हो। अगर आप तामसिक विधि से इसको सिद्ध करना चाहते हो, शमशानों की विधि से सिद्ध करना चाहते हो, तो हम बता देते हैं ये आपके लिए खतरे से खाली नहीं हो सकता। जो भी आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाती है, किसी भी प्रयोग को करने से पहले अपनी बुद्धि शुद्धि से जरूर एक बार पूछे। जो भी शक्ति आपके सिर पे आ रही है, जिस भी शक्ति का आप अनुष्ठान करते हैं, उससे एक बार आज्ञा जरूर लें। और आपको अपने गुरु से भी इस मंत्र के लिए आज्ञा लेनी है। मंत्र के लिए भोग प्रसाद गुरु की चौकी पर चढ़ा करके गुरु से इसके लिए आदेश जरूर करवाएं। तो ये मंत्र आपको सौ परसेंट सिद्ध होगा और सौ परसेंट ये शक्ति आपके साथ चलेगी और कार्य भी करेगी। परंतु कोई भी कार्य करने से पहले अपने बुद्धि विवेक से एक बार जरूर सोच ले। वीडियो केवल जानकारी के माध्यम से बनाई जाती है, जानकारी पर्पस के लिए। किसी भी कार्य को करने से पहले अपने गुरु से एक बार आप आदेश जरूर करवाएं, क्योंकि गुरु प्रधान होता है। अगर आपसे कोई त्रुटि हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, तो उसका निवारण, बचने का रास्ता आपको गुरु ही बताते हैं। गुरु के बिना कभी भी आप किसी भी साधना में, सेवा में सफल नहीं हो सकते। तो इस प्रकार से आप त्रिकालदर्शी मंत्र का नवरात्र में अनुष्ठान कर सकते हो। और अनुष्ठान करने का जो हवन का जो सामान है मैं आपको बता देती हूँ। इसमें गूगल और लोबान से और जो सामग्री आप लेकर के आते हो बाजार से, उसमें घी अच्छी मात्रा में मिलाएं। और आप इसमें मीठे की जगह देसी खांड मिला सकते हो, शक्कर मिला सकते हो। उससे आपको हवन करना है और अंत में आपको खीर का भोग इसमें ज़रूर देना है। और खीर का भोग दे करके त्रिमधु से आप हवन करके इस मंत्र का अनुष्ठान करें। जो भी हवन सामग्री या फिर हवन की राख बचती है उसको आप जल प्रवाह कर दे। तो ये थी जानकारी, आशा करते हैं पसंद आई होगी सभी को। जय माता की।